मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जिसको यूज़ करके आप बन सकते हो एकदम प्रो नेडर। प्रूफ के तौर पे आप लोग देख सकते हो मेरा ये वाला अचीवमेंट, जहां पे मैंने सिर्फ एक नेट से पूरे एक स्क्वाड को उड़ाया था। इसके अलावा बैकग्राउंड पे भी आपको काफ़ी सारे ऐसे क्लिप दिखने को मिल जाएगा जहां पे मैं सिर्फ एक नेट से डबल किल ट्रिपल किल किया हूं। तो किस अभी मैं आपको बताऊंगा एक तगड़ा सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जिसको यूज़ करके आप लोग भी बन सकते हो एकदम हरामी वाला नेडर, बोले तो मार बम एनिमी कम। अरे बाबा! ओके, सो गाइस यहाँ पे सबसे पहले आपको यूज़ करना है अपना इलाइट अल्वारो, जो कि एक नेडर के लिए सबसे बेसिक कैरेक्टर है। एंड देखो यहाँ पे इलाइट अल्वारो आपको इसलिए यूज़ करना है क्योंकि ये क्या करता है, हमारे नेट को तीन अलग अलग टुकड़ों में बांट देता है। अब कई बार क्या होता है कि दो एनिमी दो अलग अलग ग्लूवल के पीछे होता है। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि एक एनिमी घर के अंदर है तो एक गेट के पास खड़ा है। तो ऐसे टाइम पे अगर आप लोग इलाइट अल्वारो को सही तरीके से सेट करके नेट को अच्छे से मारोगे ताकि उसका एक टुकड़ा एक एनिमी के पास जाए और दूसरा टुकड़ा उसका दूसरे एनिमी के पास जाए, ताकि दोनों बंदे एक साथ नॉक हो सके, ठीक है। तो इस तरह इसलिए आपको यहाँ पे यूज़ करना है इलाइट अल्वारो। अब देखो सेकंड पे आपको यूज़ करना है जो कि सबसे ज़रूरी है, वो है अपना एक्टिव स्किल। अब एक्टिव स्किल के अंदर मैं आपको बताऊंगा तीन कैरेक्टर, जिसमें से सबसे अच्छा और सबसे ओपी जो है वो है अपना A124। अब A124 के बारे में आपको पता होगा कि ये जो है सामने वाले बंदे का स्किल को ब्लॉक कर देता है। अब आप लोग देख सकते हो इस वाले क्लिप में यहाँ पे सामने तीन बंदे थे, तो मैं क्या किया, सबसे पहले A124 छोड़ा एंड इसके बाद फिर मैंने तुरंत जो है नेड मार दिया। इससे क्या हुआ कि एक बार में मुझे जो है ट्रिपल किल मिल चुका, क्योंकि यहाँ पे मैंने छोड़ा था पहले A124, जिससे सामने वाले का स्किल ब्लॉक हो गया, ठीक है। अब मैं जैसे ही नेड मारा ना तो उनका सोनिया काम किया और ना ही कोई डिमिट्री ऑन कर पाया, इसलिए मुझे एक बार में यहाँ पे ट्रिपल किल मिला, बोले तो एकदम पूरा सन्नाटा छा गया। तो किस यहाँ पे जो A124 है ये सबसे तगड़ा कैरेक्टर है एंड सच बताऊं तो इसके वजह से ही मैं कई बार एक ही मैच के अंदर दो बार तीन बार डबल किल ट्रिपल किल किया हूं। यहाँ तक कि एक बार तो मैंने एस भी मारा था सिर्फ एक नेट से। एंड इसके वजह से गाइस कई बार तो मुझे बंदे आके गाली देते हैं कि भाई भी बैच हो करके तू नेट मारता है, शर्म नहीं आता। बट आप लोग टेंशन मत लो, अगर आपको कोई गाली देता है तो आप लोग बोलना
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
सो, यहाँ पे गेस एक्टिव स्किल के अंदर मैं तो यूज़ करता हूँ A124 character, क्योंकि ये जो है सामने वाले का स्किल ब्लॉक करने के साथ साथ डैमेज भी देता है। एंड इसके अलावा गेस अगर आप लोग A124 use करना नहीं चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो क्लू कैरेक्टर, जिससे कि आप लोग एनिमी का लोकेशन देख करके उसके ऊपर नेट फेंक सकते हो, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पे जो A124 है वो सबसे तगड़ा है, नहीं तो फिर गेस आप लोग डिमिट्री या फिर ओरायन जो भी आपकी मर्जी हो, जो आप लोग यूज़ करते हो वो भी यूज़ कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से A124 सबसे तगड़ा है। इसके बाद गाइस यहाँ पे तीसरे स्लॉट में आपको यूज़ करना है ऑर्थो कैरेक्टर, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। देखो कई बार क्या होता है कि अगर सामने दो तीन बंदे हैं, आपने नेड मारा लेकिन सिर्फ एक बंदा नॉक हो, हो पाता है, बाकी को दो जो है सिर्फ डैमेज पड़ के रह जाता है। तो ऐसे टाइम पे ऑर्थो जो है आपका हेल्प करेगा, क्योंकि वो क्या करेगा, सामने वाले बंदे का जो मूवमेंट स्पीड है उसको स्लो कर देता है, दूसरी चीज़ उसके ऊपर मार्क बना देता है, जिससे कि आपके सारे टीममेट को पता चल जाएगा एंड इजीली जो है आप लोग उस पर रश करके पूरा क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और मैं आपको बताऊं, अगर आप लोग सी एस पुश कर रहे हो तो अपने स्क्वाड में कम से कम एक बंदे या फिर दो बंदे ज़रूर से ऑथो का यूज़ करो। भाई ये वाला कैरेक्टर काफ़ी तगड़ा कैरेक्टर है जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है।
Thank you.
इसके बाद गाइस यहाँ पे नंबर फोर वाले स्लॉट में जो है मैं आपको कोई कैरेक्टर नहीं बताऊंगा, वो आप लोग अपनी मर्जी से कोई सा भी जो भी आपको अच्छा लगता हो या फिर कोई आपका फेवरेट कैरेक्टर हो तो उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं यूज़ करता हूँ लियोन कैरेक्टर, क्योंकि वो जो है मेरे को एच पी देता है, ठीक है। आप चाहो तो सोनिया का भी यूज़ कर सकते हो, नहीं तो फिर अगर आप लोग एक्टिव स्किल में यूज़ कर रहे हो ओरायन तो सिंपल सा मिग्यूल वगैरह यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये आप लोग अपने पसंद से नंबर फोर पे कोई सा भी रख लेना, बट अच्छा सा ही रखना। ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारे वीडियो बना रखे हैं, नहीं तो फिर आप लोग बोलोगे नीचे कमेंट बॉक्स पे तो मैं आपको और भी तगड़े तगड़े कॉम्बिनेशन बताऊंगा जिससे कि आप लोग सीएस को पुश कर सकते हो, ठीक है। बट गाइस यहाँ पे याद से जो है पेट वाले ऑप्शन पे आप लोग अपना बेस्ट एंड पेट बोले तो हेल्पिंग हैंड को जोर से यूज़ कर लेना, क्योंकि इससे जो है आप लोग काफ़ी दूर तक नेट को फेंक पाओगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे मैंने जो आपको कॉम्बो बताया भाई जाके इसको यूज़ करो, आपको काफ़ी तगड़ा फ़ायदा देखने को मिलेगा। अगर आप एकदम स्टार्टिंग से मतलब कि कभी आप नेट नहीं यूज़ करते थे, अब नेट नेडर बनने की सोच रहे हो, तब आप लोग जरूर से इसको जाके यूज़ करो। कुछ टाइम लगेगा बट आपको इसको तगड़ा फ़ायदा देखने को मिलेगा, ठीक है। आई होप कि गाइस यहाँ पे आपको समझ में आ चुका होगा एंड आई होप कि आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करें। सो आज मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय, टेक केयर।